Good morning good morning students आज की क्लास में chapter first chapter second book का शुरू करने जा रहा हूँ। एक बुक फिनिश दूसरी बुक शुरू। चैप्टर का नाम है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ़ सॉलिड ठीक है? अच्छा चैप्टर है, ज़्यादा बड़ा नहीं बट अच्छा चैप्टर है। सबसे पहले तो आप एक बात सुन लो, ये जो मैटर होता है, इस मैटर के दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट होता है सॉलिड दूसरा पार्ट होता है fluid. The two parts of matter solid and fluid. Fluid के अंदर दो पार्ट आते हैं। फ्लूइड के अंदर पार्ट आता है, पहला पार्ट आता है लिक्विड और दूसरा पार्ट आता है गैस। तो क्या कहा जाता है, मैटर के अंदर दो पार्ट आ गए, solid and fluid. Solid and fluid fluid के अंदर दो चीज़ें आती हैं, लिक्विड एंड गैस। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे सॉलिड के बारे में, अगले चैप्टर में हम पढ़ेंगे फ्लूइड के बारे में। सॉलिड किसे कहते हैं? सबसे पहली बात आती है सॉलिड क्या चीज़ है, व्हाट इज़ सॉलिड. तो सॉलिड के बारे में बताया जाता है, जो सॉलिड वो टाइप ऑफ़ मैटर है जिसमें, जिसका अपना एक definite perfect shape and size होता है, अपना एक परफेक्ट शेप एंड साइज़ होता है, उसे कहते हैं सॉलिड। लिक्विड में अगर आओगे, फ्लूइड में आओगे, लिक्विड और गैस में आओगे तो इसका अपना कोई भी शेप एंड साइज़ नहीं होता, ऑब्वियसली नहीं होता है। तो सॉलिड में पहली बात तो इसका परफेक्ट शेप एंड साइज़ होगा। दूसरी बात कि सॉलिड में एक तो मैंने क्या कहा, शेप एंड साइज़ होता है, परफेक्ट शेप एंड साइज़। दूसरी बात यहाँ पे यह ध्यान रखना है कि सॉलिड में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच जो फोर्स लगते हैं वो बहुत स्ट्रांग लगते हैं। एक स्ट्रांग इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है, strong force, strong molecular force लगता है, स्ट्रांग मॉलिक्यूलर फोर्स लगता है सॉलिड में। तो पहली बात परफेक्ट शेप एंड साइज़, दूसरी बात एक स्ट्रांग मॉलिक्यूलर फोर्स लगता है, मॉलिक्यूल के बीच जो फोर्स लगता है वो बहुत स्ट्रांग लगता है। ये सब नेचर होता है सॉलिड का। जब स्ट्रांग मॉलिक्यूलर फोर्स लगेगा तो सॉलिड का मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत ज़्यादा होगा। ना तो हम उसे आराम से मेल्ट करा सकते हैं ना बॉइल कर सकते हैं, तो कहते हैं हाई मेल्टिंग पॉइंट। इसी कारण इसका हाई मेल्टिंग होता है, high melting and boiling point, इसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी बहुत हाई होता है। ये सब चीज याद रखना। तो ये सब सारी प्रॉपर्टी सॉलिड की है, परफेक्ट शेप एंड साइज़ होता है, स्ट्रॉन्ग मॉलिक्यूलर फोर्स लगता है मॉलिक्यूल्स के बीच में, और high melting and boiling point होता है। मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट दोनों बहुत हाई होते हैं। तो ये पहचान है सॉलिड की।
अब सॉलिड के बाद अब हम जब हम आएंगे नेक्स्ट पार्ट में, सॉलिड के बारे में आपने देख लो क्या है सॉलिड। फिर जब हम सॉलिड में आएंगे तो नेक्स्ट पार्ट में ये बताया जाता है, इसी में एक टॉपिक है जिसे हमें पढ़ना है। टॉपिक का नाम है इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी ये एक बड़ा टॉपिक, अच्छा टॉपिक, इलास्टिसिटी। एक बात बताओ, अगर आप किसी भी बॉडी का शेप किसी भी फोर्स के कारण बिगाड़ दे रहे हो, टेढ़ा मेढ़ा कर दे रहे हो, तो उस फोर्स को कहते हैं डिफॉर्मिंग फोर्स। What से? डिफॉर्मिंग। अगर कोई भी फोर्स, ऐसा फोर्स जो बॉडी के शेप को क्या करता है, चेंज कर देता है बेटा, उसे कहते हैं डिफॉर्मिंग फोर्स। याद रखना, they are called deforming force. Deforming force वो फोर्स होता है जो बॉडी के शेप को बिगाड़ देता है, चेंज कर देता है, that is called deforming. और अगर डिफॉर्मिंग फोर्स ने शेप को बिगाड़ दिया और आपने डिफॉर्मिंग फोर्स को हटा दिया तो वो बॉडी फिर अपने शेप में वापस आ गई तुरंत। तो वो जो फोर्स वापस लाएगा उस बॉडी को अपनी शेप में वापस, उसे कहते हैं रीस्टोरिंग। तो जो बॉडी के शेप को बिगाड़ दे डिफॉर्मिंग फोर्स, जो बॉडी के शेप को वापस ला दे रीस्टोरिंग फोर्स। ये है कॉन्सेप्ट डिफॉर्मिंग फोर्स का और किसका, रीस्टोरिंग फोर्स। ठीक है, ध्यान से पढ़ें। आज हमारे साथ ऑनलाइन तो पढ़ ही रहे हैं, ऑफलाइन के बच्चे भी साथ साथ पढ़ाई कर रहे हैं। तो जब मैं इधर उधर देखूं तो समझ जाना इधर ऑफलाइन वाले बच्चे हैं और सामने ऑनलाइन वाले। ठीक है, तो डिफॉर्मिंग फोर्स वो फोर्स होता है जो बॉडी के शेप को चेंज कर देता है, और रीस्टोरिंग फोर्स वो फोर्स होता है जो बॉडी के शेप को वापस ला देता है, अपनी जगह पे वापस ला देता है। That is called restoring force, और जो डिफॉर्मिंग, बिगाड़ने वाले। अब ये लोग कहते हैं, I don't know, पता नहीं सही कहते हैं या गलत कहते हैं, कि डिफॉर्मिंग फोर्स जो होता है वो इक्वल एंड अपोजिट होता है। किसके? रीस्टोरिंग फोर्स के। जितने फोर्स ने शेप को बिगाड़ा है उतने ही वापस लाने वाला चाहिए। तो डिफॉर्मिंग फोर्स और रीस्टोरिंग फोर्स हमेशा एक दूसरे के इक्वल भी होते हैं और क्या होते हैं, अपोजिट होते हैं। इक्वल होते हैं और क्या होते हैं बोलो, अपोजिट। सब चीज याद रखना। अब इसके बाद कहा क्या जाता है, कुछ ऐसे मटेरियल होते हैं उसके पास एक ऐसी प्रॉपर्टी पाई जाती है कि जैसे ही डिफॉर्मिंग फोर्स को हम हटाते हैं वो तुरंत अपनी जगह पे वापस आ जाता है, तुरंत जैसे था वैसे ही आ जाता है। तो इस प्रॉपर्टी को हम इलास्टिसिटी कहते हैं।
तो इलास्टिसिटी वो प्रॉपर्टी है, elasticity is that property in which the body regain, the body what? Regain their actual shape, actual position when we remove the restoring force. जैसे ही हम रीस्टोरिंग फोर्स हटाते हैं, बॉडी तुरंत अपनी जगह पे वापस, जैसे ही डिफॉर्मिंग फोर्स हटाते हैं, बॉडी तुरंत अपनी जगह पे वापस आ जाती है, तुरंत इमीडिएट। तो इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं बॉडी की क्या है, elasticity. This is called what? Elasticity. तो इलास्टिसिटी वो प्रॉपर्टी है जिस प्रॉपर्टी से बॉडी तुरंत अपनी जगह पे वापस आ जाती है, याद रखना। तो elasticity is that property, elasticity is that property in which the body just regain, तुरंत रीगेन कर लेता है their actual shape, actual position when we remove what? Deforming. Deforming force हटाया, बॉडी वापस अपनी जगह पे। तो इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं इलास्टिसिटी और इस बॉडी को कहते हैं elastic body. And that body is called what? Tell me. Elastic body. इस बॉडी को कहते हैं इलास्टिक। उस प्रॉपर्टी को कहते हैं इलास्टिसिटी और उस बॉडी को कहते हैं इलास्टिक बॉडी। ये बॉडी कौन सी बॉडी इलास्टिक बॉडी कहलाती है? जो अपनी जगह पे वापस आ जाती है तुरंत। अब लेकिन एक लिमिट होता है। अब किसी बॉडी को हम डिफॉर्म कर रहे हैं, मान लो रबर, रबर को खींच रहे हैं, ठीक है, डिफॉर्म कर दिया, डिफॉर्मिंग फोर्स हटाया, ठीक है, वापस आ गया, लेकिन एक लिमिट तक, एक लिमिट से ज्यादा उसे डिफॉर्म करोगे तो वापस आना तो बहुत दूर की बात, वो बॉडी टूट जाएगी। तो एक लिमिट होता है, एक रेंज होता है जहाँ तक इलास्टिसिटी पाई जाती है, एक रेंज होता है जहाँ तक इलास्टिसिटी पाई जाती है, उस रेंज से ही वो वापस आ सकता है। उस रेंज से ज्यादा डिफॉर्मिंग फोर्स लगा दोगे, उस लिमिट से ज्यादा लगा दोगे तो वो बॉडी टूट जाएगी, डिफॉर्म हो जाएगी, परमानेंट टूट जाएगी। तो जिस रेंज तक, जिस रेंज तक, ध्यान से सुनना, जिस रेंज तक बॉडी के पास क्या पाई जाती है, इलास्टिसिटी, उस रेंज को हम इलास्टिक रेंज, इलास्टिक रेंज या इलास्टिक लिमिट कहते हैं। इलास्टिक रेंज या इलास्टिक लिमिट कहते हैं। इस रेंज के बाद, इस लिमिट के बाद बॉडी के पास इलास्टिसिटी खत्म हो जाती है, वो या तो टूट जाता है या वापस ही नहीं आता, डिफॉर्म हो जाता है, परमानेंट डिफॉर्म हो जाता है। तो इलास्टिसिटी इज द प्रॉपर्टी जिस प्रॉपर्टी से बॉडी अपनी जगह पर वापस आती है, और उस तरह की बॉडी को क्या कहते हैं, इलास्टिक बॉडी। और जिस रेंज तक, जिस लिमिट तक बॉडी के पास इलास्टिसिटी पाई जाती है, ये प्रॉपर्टी पाई जाती है, उसे कहते हैं इलास्टिक रेंज या इलास्टिक लिमिट।
क्या समझ में आ गया? वेरी गुड। ऑफलाइन बच्चे भी समझ रहे हैं, आप भी समझ में आ रहा है। अब मुझे एक बात का जवाब देना, सब नोट भेज दूंगा, टेंशन नहीं लो। अब क्या कहा गया बेटा कि एक इलाज, सब थ्योरेटिकल टॉपिक है, इसमें कुछ बहुत ज्यादा सोचना नहीं है, थ्योरी चल रही है, सिर्फ थ्योरी चल रही है। इसमें एक टॉपिक आता है जिसे हम कहते हैं इलास्टिक फैटीग। सब टॉपिक है। इलास्टिक फैटीग क्या होता है? होता यह है कि जब आप किसी भी इलास्टिक बॉडी में, जैसे rubber is the best example, example है बेस्ट रबर, रबर को अगर आप खींचो, डिफॉर्म करो, छोड़ दो, वापस आ गया, फिर खींचो, डिफॉर्म करो, छोड़ दो, वापस आ गया, फिर खींचो, डिफॉर्म करो, छोड़ दो, वापस आ गया। इलास्टिसिटी तो वापस आ रहा है, लेकिन अगर बहुत टाइम तक ये करते रहोगे, करते रहोगे तो आप बोलते नहीं रबर ढीली हो गई, रबर लूज हो गई। रबर लूज होने का क्या मतलब हुआ कि रबर ने अपनी इलास्टिसिटी को, इलास्टिसिटी को लूज कर दिया। धीरे धीरे इलास्टिसिटी लूज होने का मतलब वापस आना छोड़ दिया, अभी तो ढीली पड़ गई। तो इसको कहते हैं इलास्टिक फटीग। इलास्टिक फटीग मतलब loss of, loss of what, इसको साइंस की भाषा में इलास्टिक फैटीग कहते हैं। When we apply regular deforming force, लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, क्या लगाए जा रहे हैं? डिफॉर्मिंग फोर्स, और बॉडी अपनी इलास्टिसिटी को लूज किए जा रहा है, लूज किए जा रहा है, लूज किए जा रहा है, तो इसी को कहते हैं साइंस के लैंग्वेज में इलास्टिक फैटीग। इलास्टिसिटी उसकी खत्म हो रही है, धीरे धीरे टायर्ड हो रहा है, बॉडी थक रही है, उसकी इलास्टिसिटी खत्म होते जा रही है, इलास्टिक फैटीग। तो elasticity, elastic body, elastic range, elastic limit, elastic fatigue. फिर इसमें एक टॉपिक आता है, सब छोटे छोटे टॉपिक हैं इलास्टिसिटी में। एक टॉपिक जिसका नाम है इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट। अब बोलेंगे सर ये क्या चीज है, सर ये क्या चीज है इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट, मुझे कुछ समझाओ। तो कहा यह जाता है बेटा कि कुछ ऐसी इलास्टिक बॉडी होती है जो डिफॉर्मिंग फोर्स हटाने के बाद वापस तो आएगी क्योंकि इलास्टिक बॉडी है, आएगी या नहीं आएगी? आएगी, लेकिन उसमें थोड़ा डिले हो जाता है, थोड़ा थोड़ा लेट हो जाता है, थोड़ा सा टेम्पोररी डिले हो जाता है, टेम्पोररी डिले मतलब तुरंत वापस नहीं आती। जैसे हमने खींच के छोड़ दिया ना, आएगी पक्का, लेकिन थोड़ा धीरे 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 आएगी। बहुत सारे ऐसी चीजें होती हैं आप खींच के छोड़ देते हो, वो आएगा जरूर क्योंकि वो इलास्टिक है, आएगा जरूर क्योंकि इसके पास इलास्टिसिटी है, but it will take some time, तुरंत नहीं आएगा, थोड़ा डिले होगा, थोड़ा आराम आराम से, आराम आराम से, आराम आराम से आएगा। तो इसको साइंस के लैंग्वेज में इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट का।
मतलब टेम्पोररी डिले, थोड़ा सा देर होगा, आएगा जरूर, आना है जरूर, क्योंकि वो है मजबूर, क्योंकि उसके पास है इलास्टिसिटी, लेकिन वो तुरंत नहीं आएगा, थोड़ा टाइम लगाएगा, थोड़ा डिले होगा आने में। तो इस इफेक्ट को कहते हैं इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट। थक गया तो इलास्टिक फैटीग, जिस रेंज तक गया इलास्टिक रेंज, उस बॉडी को इलास्टिक बॉडी, उस प्रॉपर्टी को इलास्टिसिटी। I think so समझ में आ गया। ओके, अब हम मूव करेंगे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो कि अगला टॉपिक है। अब नेक्स्ट टॉपिक है जिसका नाम है प्लास्टिक बॉडी। अब ये बच्चे पूछते हैं कि सर ये प्लास्टिक बॉडी क्या है, what is plastic? Elastic body तो हो गया, प्लास्टिक बॉडी। प्लास्टिक बॉडी के बारे में ये कहते हैं कि ये ऐसा बॉडी है जो, देखो मैं लिख रहा हूं बेटा, जो परमानेंटली डिफॉर्म हो जाता है। मतलब एक बार हमने डिफॉर्म कर दिया और डिफॉर्मिंग फोर्स हटा दिया तो वापस आएगा ही नहीं। That is called what? Plastic. जितने टॉयज बनते हैं ये सब खिलौने प्लास्टिक के क्यों बनते हैं? क्योंकि इनके पास प्रॉपर्टी होती है कि डिफॉर्मिंग फोर्स हटाओगे तो फिर वापस नहीं आएगा। कोई भी टॉयज रबर के प्लास्टिक नेचर होगा तभी कुछ चीजों को किसी शेप में ढाला जा सकता है। तो प्लास्टिक बॉडी उसे कहते हैं जिसपे अगर एक बार आपने डिफॉर्मिंग फोर्स को हटा दिया तो वो फिर वापस नहीं आएगा, वो परमानेंट डिफॉर्म हो जाएगा। That is called plastic body. Clear? लेकिन प्लास्टिक बॉडी का भी अपना एक रेंज होता है, इसे हम प्लास्टिक लिमिट और प्लास्टिक रेंज कहते हैं। जैसे इलास्टिक रेंज था उसी तरह इसका भी रेंज होता है। अब ये प्लास्टिक रेंज क्या होता है सर? पहले प्लास्टिक बॉडी क्या है ये समझ में आ गया। प्लास्टिक बॉडी वो बॉडी होती है बेटा जिसको हम एक बार डिफॉर्म कर दें तो डिफॉर्म होता ही जाएगा, होता ही जाएगा, होता ही जाएगा और टूटेगा भी नहीं, डिफॉर्म होता जाएगा। प्लास्टिक रेंज वो होता है जहां तक वो मैक्सिमम डिफॉर्म हो सकता है, मैक्सिमम डिफॉर्म विदाउट ब्रेकिंग, मतलब टूट, टूटना भी नहीं है। प्लास्टिक बॉडी किसे कहते हैं? जो डिफॉर्म हो जाए। इलास्टिक बॉडी भी किसे कहते हैं? जो डिफॉर्म हो जाए। बट इलास्टिक बॉडी वो है जो डिफॉर्म होने के बाद वापस भी आ जाए। क्या बच्चों, वापस भी? लेकिन प्लास्टिक बॉडी वो होती है जिसमें एक बार डिफॉर्म हो गया तो वापस नहीं आएगा, डिफॉर्म होता जाएगा। तो मान लो डिफॉर्म हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, टूट भी नहीं रहा है, डिफॉर्म होते जा रहा है, तो आप क्या बोलोगे? उसका प्लास्टिक रेंज बहुत ज्यादा है।
तो प्लास्टिक रेंज या प्लास्टिक लिमिट क्या बताता है, किस लिमिट तक, किस लिमिट तक बॉडी क्या हो सकती है, डिफॉर्म हो सकती है विदाउट ब्रेकिंग। इलास्टिक लिमिट किस लिमिट तक डिफॉर्म होने के बाद वापस आ सकती है। प्लास्टिक लिमिट किस लिमिट तक डिफॉर्म हो सकती है बिना टूटे। जब प्लास्टिक लिमिट है तो वापस आने का तो सवाल है ही नहीं। तो क्या है फिर प्लास्टिक लिमिट का? जब प्लास्टिक बॉडी है तो वापस तो आएगा नहीं। फिर प्लास्टिक लिमिट क्या बताता है कि कब तक वो डिफॉर्म होता रहेगा, होता रहेगा बिना टूटे। समझ में आ गया? प्लास्टिक लिमिट के बेस पे तीन तरह के मटेरियल आते हैं, ये सब चीज ध्यान से समझना। पहला मटेरियल होता है डक्टाइल मटेरियल। अब लोग पूछते हैं कि डक्टाइल मटेरियल क्या है। डक्टाइल मटेरियल वो मटेरियल होता है जिसका मैक्सिमम प्लास्टिक रेंज होता है, जिसकी मैक्सिमम प्लास्टिक लिमिट होती है, एकदम मैक्सिमम, जिसकी प्लास्टिक लिमिट मैक्सिमम होती है, मैक्सिमम मतलब वो डिफॉर्म होता जाएगा, होता जाएगा बिना टूटे हुए, मैक्सिमम टूटेगा ही नहीं बट डिफॉर्म होता जाएगा। सबसे बेस्ट एग्जांपल है इसका डक्टाइल मटेरियल का गोल्ड। गोल्ड के बारे में आपने टेंथ से पढ़ा होगा कि टू ग्राम वन ग्राम गोल्ड को हम किलोमीटर तक खींच सकते हैं। गोल्ड एक ऐसा मटेरियल है जिसको आप जितना मन करे डिफॉर्म करो बेटा, जितना डिफॉर्म करना है कर दो, वो टूटेगा नहीं, डिफॉर्म होता जाएगा, होता जाएगा, परमानेंट डिफॉर्म होता जाएगा, बट टूटने का नाम नहीं लेगा। तो कहेंगे क्या, इसकी प्लास्टिक रेंज बहुत ज्यादा है। तो ये किस मटेरियल के कैटेगरी में आता है? डक्टाइल, प्लास्टिक रेंज के हिसाब से बना है। सेकेंड जो है उसे कहते हैं ब्रिटल मटेरियल। ब्रिटल, अब लोग बोलते हैं कि सर ये ब्रिटल मटेरियल क्या है, what is brittle material? तो कहते हैं ब्रिटल मटेरियल वो मटेरियल होता है बेटा जिसका प्लास्टिक रेंज बहुत कम होता है। क्या होता है? बहुत कम। इसको क्या बोलोगे? इसका minimum plastic limit, it has minimum plastic limit. इसकी प्लास्टिक लिमिट बहुत ज्यादा नहीं होती, बहुत कम होती है। बेस्ट एग्जांपल बताऊं, ग्लास, शीशा। जो ग्लास होते हैं आपने देखा होगा, कभी आप ग्लास को गर्म करो तो थोड़ा सा डिफॉर्म होता है, थोड़ा सा, थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। बहुत ज्यादा गर्म करो, गर्म करना भी तो वही लगाना है, बहुत ज्यादा गर्म करोगे तो फट से टूट जाएगा। तो ये बहुत ज्यादा डिफॉर्म नहीं हो सकता, टूट जाएगा, थोड़ा सा डिफॉर्म होकर टूट जाएगा, तो कहेंगे प्लास्टिक लिमिट कम है। अब बहुत ज्यादा डिफॉर्म हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, टूट ही नहीं रहा है, तो प्लास्टिक लिमिट ज्यादा है। तो ये डक्टाइल और ये ब्रिटल। थर्ड मटेरियल होता है इलास्टोमर।
Third material is elastomer. अब लोग पूछते हैं ये इलास्टोमर क्या है सर? इसके बारे में कहा गया कि इसका तो प्लास्टिक लिमिट होता ही नहीं है, ये तो इसकी प्लास्टिक लिमिट नहीं होती बेटा, no plastic limit, no plastic range, मतलब डिफॉर्म परमानेंट हो ही नहीं सकता, प्लास्टिक कभी है ही नहीं। इसका बेस्ट एग्जांपल है rubber. Best example is rubber. Rubber is the best example. Rubber को आप कभी भी सोचोगे परमानेंट डिफॉर्म करें, इतना सभी नहीं। तो इसके कैसे कह सकते हैं कि जो प्योर इलास्टिक है, जो प्योर इलास्टिक है वो है इलास्टोमर ऑब्वियसली। तो तीन तरह के मटेरियल बन गए, डक्टाइल, ब्रिटल एंड इलास्टोमर। तीनों मटेरियल किस बेस पे बने हैं? प्लास्टिक लिमिट के बेस पे। प्लास्टिक लिमिट क्या होती है? जिस लिमिट तक बॉडी परमानेंट डिफॉर्म हो जाए बिना टूटे हुए, बिना टूटे हुए, उसको कहते हैं प्लास्टिक लिमिट। और प्लास्टिक लिमिट बहुत ज्यादा डक्टाइल, कम एकदम नहीं प्लास्टिक लिमिट। समझ में आ गया होगा बेटा। अब हम थ्योरी से कहानी जो थी ना, कहानी खत्म, गब्बर सिंह वाली कहानी खत्म, अब शुरू हो रही है मैथमेटिकल स्टोरी। मैथमेटिकल स्टोरी में अब फॉर्मूले सब आएँगे। सबसे पहला टॉपिक मैं पढ़ाने जा रहा हूँ स्ट्रेस। लोग बोलते हैं कि सर स्ट्रेस क्या चीज है, what is stress? बोलोगे सर पूरी लाइफ में स्ट्रेस है, स्ट्रेस ने तो हमें पागल कर रखा है, स्ट्रेस के चक्कर में तो हम बहुत परेशान हैं, एग्जाम का स्ट्रेस, पेरेंट्स का स्ट्रेस, टीचर का स्ट्रेस, वर्क का स्ट्रेस, वो भी स्ट्रेस है, लेकिन वो हमारी जिंदगी से, लाइफ से जुड़ा स्ट्रेस है, वो नहीं पढ़ना। हम यहाँ फिजिक्स वाला स्ट्रेस पढ़ेंगे। स्ट्रेस किसे कहते हैं? इतना स्ट्रेस आया कि पेन भी छूटने लगा। देखो यहां हम बात करते हैं स्ट्रेस, ठीक है बेटा। स्ट्रेस में सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रेस कहते हैं किसे? देखो स्ट्रेस कहते हैं फोर्स अपॉन एरिया। फिजिक्स में फोर्स अपॉन एरिया को स्ट्रेस कहा जाता है। बच्चे बोलते हैं सर ये तो हमने प्रेशर पढ़ा था। क्या पढ़ा था? प्रेशर, बिल्कुल सही पढ़ा था। यही फ्लूइड में अगर हम चले जाएंगे इस फॉर्मूले को लेकर, यानी लिक्विड और गैस में जब अप्लाई करेंगे तो ये प्रेशर कहलाता है। तो stress is basically what? Force upon area. Force upon area is called stress.
Force upon area is called stress. और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, सोचने वाली बात है, फोर्स का एफ, एरिया का ए, यूनिट हो जाएगी इसकी newton per metre square, newton per metre square. और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को हम शॉर्ट में पास्कल भी कहते हैं, इसकी यूनिट एक पास्कल भी होती है, यूनिट इज आल्सो पास्कल। तो stress is the force upon area, solid body पे लगाओ फोर्स अपॉन एरिया तो स्ट्रेस। स्ट्रेस के अंदर दो टाइप आते हैं। पहला टाइप आता है बेटा normal stress, the first type is normal stress. तो स्ट्रेस है, अब ये नॉर्मल क्यों कहलाया, सोचने वाली बात। तो कहा जाता है स्ट्रेस तो स्ट्रेस है, फॉर्मूला तो फोर्स अपॉन एरिया होना चाहिए, तो बिल्कुल सही बात है। नॉर्मल स्ट्रेस का मतलब हो गया फोर्स का नेचर नॉर्मल होगा, नॉर्मल फोर्स अपॉन एरिया है तो स्ट्रेस होगा तो फोर्स अपॉन एरिया ही, लेकिन वो फोर्स का जो नेचर होगा वो नॉर्मल होगा। I mean to से, मान लो आपके पास कोई बॉडी है, इस तरह की बॉडी है, और आपने उस पर इस तरह का फोर्स लगा दिया, तो इस फोर्स को हम क्या कहेंगे, नॉर्मल फोर्स लगाया, सरफेस के परपेंडिकुलर लगाया, तो इस फोर्स से जो स्ट्रेस बनेगा उसे कहेंगे नॉर्मल स्ट्रेस। बस फोर्स का नेचर नॉर्मल तो नॉर्मल स्ट्रेस, और कुछ थोड़ी है। दूसरा स्ट्रेस होता है बेटा, स्ट्रेस के अंदर दो टाइप पढ़ा रहा हूं। दूसरा होता है टेंजेंशियल, ध्यान से पढ़ो, टेंजेंशियल इसका एक और नाम है, और शेयरिंग स्ट्रेस, टेंजेंशियल और शेयरिंग स्ट्रेस। तो ये भी तो वही स्ट्रेस है, तो ये भी तो वही होगा, लेकिन यहां पे क्या होता है, फोर्स का नेचर बदल जाता है। यहां नेचर हो जाता है फोर्स का टेंजेंशियल फोर्स अपॉन एरिया। मैं फिर रिपीट करूंगा, है तो स्ट्रेस होगा तो force upon area, but force का नेचर अगर टेंजेंशियल हो जाए, किसी भी बॉडी पे जो फोर्स लग रहा है उसका नेचर क्या हो जाए, टेंजेंशियल। तो वो जैसे कैसे टेंजेंशियल हो जाए देखना जरा ध्यान से। ये एक बॉडी है, this is a body. अब आप देखो यहां पे आपने फोर्स लगा दिया, देखो हर वो फोर्स जो सरफेस के पैरेलल लगता है वो टेंजेंशियल होगा। तो अगर फोर्स किसी भी बॉडी पे, सॉलिड बॉडी पे सरफेस के पैरेलल लग रहा है तो वो कौन सा देगा, टेंजेंशियल स्ट्रेस देगा। और अगर फोर्स सरफेस के परपेंडिकुलर लग रहा है तो उस फोर्स से जो निकलेगा वो कौन सा स्ट्रेस होगा, नॉर्मल। तो दो तरह के स्ट्रेस हो गए, normal stress and what, tangential stress. Force का नेचर नॉर्मल तो उससे नॉर्मल स्ट्रेस बनेगा, फोर्स का नेचर टेंजेंशियल, टेंजेंशियल का दूसरा नाम क्या है, शेयरिंग, दोनों एक ही चीज है। तो वहां से जो स्ट्रेस बनेगा फोर्स ऑफ एरिया से, वो बनेगा शेयरिंग स्ट्रेस। समझ में आ गया होगा सभी को? तो ये दो तरह के स्ट्रेस के दो टाइप हो गए, एक हो गया नॉर्मल स्ट्रेस और एक हो गया शेयरिंग स्ट्रेस। अब स्ट्रेस जब खत्म होता है तो अब एक नेक्स्ट टॉपिक आता है सॉलिड में, इसका नाम है स्ट्रेन।
अब लोग बोलते हैं कि सर स्ट्रेस तो खत्म हो गया, अब ये नया टॉपिक आ गया, एक खत्म नहीं होता दूसरा आ जाता है, आएगा जरूर। अब टॉपिक का नाम है स्ट्रेन। अब लोग बोलते हैं स्ट्रेन क्या चीज है sir, what is strain, strain क्या है? तो सुनो सभी लोग ध्यान से सुनो, जब हम किसी भी बॉडी पे फोर्स लगाते हैं और फोर्स लगाने के बाद उसकी शेप में चेंज आ जाए, ऑब्वियसली बात है फोर्स लगाओगे तो शेप में तो चेंज आएगा ही आएगा। तो कहा जाता है स्ट्रेन रेशियो होता है, ध्यान से पढ़ना, चेंज इन शेप, तो शेप में चेंज आया और upon actual shape, upon actual shape. Yes, आपने फोर्स लगाया, फोर्स लगाने के बाद बॉडी के शेप में चेंज आ गया, तो जो भी चेंज आया एक्स वाई जेड वो, और पहले एक्चुअल शेप क्या था वो, उसके रेशियो को हम फिजिक्स में क्या कहते हैं बच्चों, स्ट्रेन कहते हैं। स्ट्रेन याद रखना सभी लोग, उसे कहते हैं स्ट्रेन। और इसके यूनिट नहीं होगी, ये यूनिटलेस होगा। इसलिए यूनिटलेस होगी क्योंकि ऊपर भी वही शेप है, नीचे भी शेप है, सेम सेम चीज का रेशियो का यूनिट नहीं होता। स्ट्रेस की यूनिट थी, इसकी यूनिट नहीं है। अब हमने आपको पढ़ाया था कि स्ट्रेस के अंदर दो टाइप थे, तो स्ट्रेन के भी टाइप पढ़ाएँगे हम। स्ट्रेन का तीन टाइप है, चार टाइप है, कई सारे टाइप है, सब बताऊँगा। पहला टाइप है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। अब बोलोगे सर स्ट्रेन में मेन बेसिक समझो, स्ट्रेन का मतलब होता है change in shape upon actual shape. अब अगर शेप में बहुत सारी चीज आती है, शेप में लेंथ आता है, शेप में एरिया आता है, शेप में वॉल्यूम आता है, शेप में डायमीटर आता है, तो शेप के हिसाब से स्ट्रेन का टाइप बदलेगा। अगर आप शेप में चेंज इन लेंथ ले लो, चेंज इन लेंथ और अपॉन एक्चुअल लेंथ, मेरे कहने का मतलब यह है कि ये हो गया delta L change in length by actual. है तो स्ट्रेन होगा, तो स्ट्रेन होगा, तो change in shape by actual shape, no doubt. लेकिन शेप में अगर आप लेंथ ले रहे हो और delta L change in length by actual length, तो हम इसे कहेंगे लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन का लॉन्गिट्यूडनल पार्ट। स्ट्रेन के अंदर दूसरा स्ट्रेन आता है वॉल्यूम स्ट्रेन। वॉल्यूम स्ट्रेन बोलोगे सर है तो टॉपिक स्ट्रेन का, है तो स्ट्रेन, है तो change in shape by actual shape, क्योंकि टॉपिक स्ट्रेन है। लेकिन अब शेप में नेचर बदल जाएगा। अभी लेंथ लिया था, अब वॉल्यूम लेंगे। अगर हम लेते हैं चेंज इन वॉल्यूम, यस, Upon actual volume. Yes, very nice, actual volume. It means delta V by V, तो ये बन गया वॉल्यूम स्ट्रेन। तो strain basically change in shape और एक्चुअल शेप का रेशियो है। शेप में अगर लेंथ ले लिया तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, शेप में वॉल्यूम ले लिया वॉल्यूम स्ट्रेन। थर्ड स्ट्रेन पढ़ाने जा रहा हूं, उसे कहते हैं lateral strain. Lateral, lateral strain. अब लोग बोलते हैं सर ये क्या बला है, एक में आपने लेंथ डिफाइन किया शेप में, एक में आपने वॉल्यूम लिया, अब ये लेटरल स्ट्रेन क्या है? तो इसके बारे में कहा जाता है, ध्यान से देखना सभी लोग, चेंज इन डायमीटर या रेडियस भी बोल देते हैं बहुत सारे लोग। डायमीटर रेडियस ऑलमोस्ट एक ही का पार्ट है, डायमीटर रेडियस का डबल होता है। Upon actual diameter, upon actual diameter, या बहुत सारे लोग इसे रेडियस भी बोल देते हैं। यानी I mean to say delta D change in diameter by diameter, change in radius by radius. तो अगर आप शेप में लेंथ ले रहे हो तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, शेप में अगर आप वॉल्यूम ले रहे हो वॉल्यूम स्ट्रेन, शेप में अगर आप रेडियस ले रहे हो लेटरल स्ट्रेन। स्ट्रेन एक ही चीज, change in shape by actual shape. Clear? अब इसमें तीन ही तरह के स्ट्रेन हुए हैं, लेकिन एक स्ट्रेन और है जो मैं अभी आपको बताने वाला हूं। तो ये तो आपके पास तीन स्ट्रेन हो गए। अब आते हैं चौथे स्ट्रेन में, ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। चौथा स्ट्रेन है बेटा, ये बहुत टफ है, ध्यान से सुनना। इसे कहते हैं शेयरिंग स्ट्रेन। ये थोड़ा सा टिपिकल है, इसे समझना पड़ेगा। शेयरिंग स्ट्रेन क्या होता है? जब लोग, जो लोग सिविल इंजीनियर बनते हैं, जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाते हैं, उन्हें ये सब पढ़ाया जाता है सिविल इंजीनियरिंग में। शेयरिंग स्ट्रेन क्या होता है जरा सुनिएगा। शेयरिंग स्ट्रेन के बारे में समझना है तो पहले पूरी कहानी समझानी पड़ेगी। मान लो आपके पास कोई भी बॉडी है और आपको पता है बॉडी का शेप क्यूबिकल ही होता है थ्री डी में, कोई बॉडी, एक आपके पास body, what I am telling, ध्यान से समझिएगा, आप सिविल इंजीनियर बनने जा रहे हो दो मिनट के लिए, बस दो मिनट के लिए, उसके बाद नहीं। तो आपके पास एक क्यूबिकल बॉडी है, क्यूबिकल बॉडी का, क्यूबिकल बॉडी है, ये इसका नीचे वाला सरफेस फिक्स है, ये सरफेस फिक्स्ड है, यहाँ पे फिक्स्ड है, लोअर सरफेस फिक्स्ड है, जमीन से जुड़ा है, ग्राउंड से चिपका। आपने क्या किया, अपर सरफेस पे एक टेंजेंशियल फोर्स लगाया, टेंजेंशियल सरफेस के पैरेलल, मतलब सरफेस को ऐसे खींच दिया, ऐसे ऐसे फोर्स लगा, इसे कहते हैं नॉर्मल फोर्स या टेंजेंशियल फोर्स, सरफेस के पैरेलल चला। अब क्या हुआ बेटा, लोअर का सरफेस फिक्स्ड है, ऊपर का तो फिक्स है नहीं, तो होगा क्या, होगा ये, अब सुनो कहानी कान खोल के, होगा ये कि ऊपर वाला सरफेस अपनी जगह से थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा थोड़ा सा, मैं बार बार बोल रहा हूँ, थोड़ा सा, एक एंगल से शिफ्ट हो जाएगा, ये एंगल से यहाँ से थोड़ा खिसक गया, डेल्टा एल। ऊपर वाला फेस यहाँ से यूँ, नीचे वाला नहीं, नीचे वाला तो फिक्स है, वो नहीं खिसका, ऊपर वाला थोड़ा अपनी जगह से ऐसे शिफ्ट, और एक्चुअल साइज़ बॉडी की एल थी। तो ये जो आप डेल्टा एल देख रहे हो, ये डेल्टा एल क्या है? चेंज इन लेंथ नहीं है, ये शिफ्ट है, ये शिफ्ट हो गया किसमें? पोजीशन। किसकी पोजीशन में शिफ्ट हो गया ये? अपर फेस, अपर, ऊपर वाले सरफेस, अपर सरफेस। तो कहते ये हैं कि जब कोई भी एक बॉडी है और बॉडी का जो लोअर सरफेस है, लोअर सरफेस, लोअर सरफेस ये वाला, अगर वो फिक्स्ड है और अपर सरफेस पे किसी ने टेंजेंशियल फोर्स लगा दिया, तो ऊपर वाला जो सरफेस होता है एक एंगल पे, ध्यान से सुनना सब लोग, यहाँ पे एक एंगल पे ऊपर वाला सरफेस एक एंगल पे शिफ्ट कर जाता है, खिसक जाता है, थीटा इतने एंगल पे खिसक गया। तो इसी एंगल को ध्यान से सुनो, इसी एंगल को कहते हैं, क्या कहते हैं बेटा? शेयरिंग स्ट्रेन। ये एक एंगल में मेजर होता है ये स्ट्रेन, और इसके भी निकालने का फॉर्मूला वही ऐसे ही लगेगा आपको, डेल्टा एल बाई एल। ये स्ट्रेन भी ऐसे निकलता है, डेल्टा एल बाई एल, लेकिन फर्क है। लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन में जो डेल्टा एल था वो शिफ्ट, शिफ्ट नहीं था, वो इलोंगेशन था, चेंज था, और यहाँ डेल्टा एल चेंज नहीं है, डेल्टा एल शिफ्ट, शिफ्ट कितनी जगह से शिफ्ट कर गया, that is shift not elongation. और एल तो आपको पता है एक्चुअल बॉडी की साइज। अब बोलेगा सर इसमें तो हम सिविल इंजीनियर बने ही नहीं, कहाँ सिविल इंजीनियर बने? अब बनाता हूँ सिविल इंजीनियर आपको। आपने सुना होगा अक्सर न्यूज में आता है कि भाई एक इमारत है, बड़ी सी बिल्डिंग है, वो झुक गई है, ऐसे हो गई, ऐसे ऊपर जाके यूँ ऐसे हो गई है, और गिरने के चांस है, सब लोग खाली करो, खाली करो, बिल्डिंग खाली करो, गिर किसी भी समय वो बिल्डिंग गिर सकती है। तो वो होता क्या है कि वो बिल्डिंग का नीचे का हिस्सा तो वहीं रहता है, अगर ग्राउंड का हिस्सा ही झुक, यहाँ यहीं से ग्राउंड छूट जाएगा तो बिल्डिंग तो झुकेगी क्या, वो तो उसी समय गिर जाएगी। होता क्या है, यूँ बिल्डिंग जाती है, यूँ जाकर ऊपर से ऐसे हो जाती है, ऊपर से नीचे वाला नहीं, यूँ जाके यूँ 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 ऊपर यूँ हो जाती है। तो वो इंजीनियर जब जाता है साइड पे, बोलता है भैया जरा बताओ तो जल्दी से क्या है शेयरिंग स्ट्रेन, कितना डिग्री का शेयरिंग स्ट्रेन आया। अब आप समझदार हो, अब इंजीनियर के पास खड़े होकर बोलोगे मैं भी इंजीनियर हूँ भाई, अब तुझे क्या, मुझे भी पता है तो क्या पूछना चाह रहा है। तो ये पूछना चाह रहा है कि ऊपर का जो सरफेस है जो झुक गया है, लोअर सरफेस के रेस्पेक्ट में कितना डिग्री पे झुक गया है।
तो जो उसका असिस्टेंट होगा कलम निकालेगा पेन पेपर, बोलेगा, अभी बताते हैं सर। सबसे पहले पता करेगा कितना मीटर वो शिफ्ट किया और एक्चुअल साइज क्या थी बिल्डिंग की, ये रास्ता, ये रास्ता इतना डिग्री शेयरिंग स्ट्रेन। तो इसको कहते हैं shearing strain. This is called shearing strain. ये एंगल में मेजर होता है। तो अब मुझे बताना, स्ट्रेस के दो टाइप और स्ट्रेन के चार टाइप। स्ट्रेन में normal stress, shearing stress, strain में longitudinal strain, volume strain, lateral strain, shearing strain, सब है change in shape by actual shape. But last वाला जो स्ट्रेन है उसमें शेप नहीं है, उसमें शिफ्ट। और ये कब आता है? जब लोअर सरफेस फिक्स होता है और अपर सरफेस अपनी जगह से शिफ्ट कर जाता है। तो जितने एंगल पे शिफ्ट करता है टेंजेंशियल फोर्स के कारण, due to the tangential force, that is called shearing strain. निकालने का formula delta L by L. Delta L is not change in length. Change in length नहीं है। ऐसा थोड़ी कि बिल्डिंग ऊपर से झुक गई तो बिल्डिंग का ऊपर का फ्लोर खिंच गया, वो टू बी एच के से थ्री बी एच के बन गया, वो थोड़ी होता है। वो तो शिफ्ट हो गया, वो खिंचती थोड़ी है बिल्डिंग। तो ये बेटा चार तरह के स्ट्रेन, दो तरह के स्ट्रेस। अब लास्ट टॉपिक कराऊँगा, बट बहुत अच्छा टॉपिक है, ध्यान से पढ़िएगा। मेन टॉपिक मैं आज आपको करा दे रहा हूँ इस वीडियो में, उसके बाद अगले वीडियो में मैं कुछ नए टॉपिक के साथ आऊँगा। एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है जिसे कहते हैं Hooke's law. This topic is called Hooke's law. अब आपसे कोई पूछता है कि ये हुक्स लॉ क्या है, हुक, हुक लॉ क्या है, साइंटिस्ट थे, इनके नाम पे लॉ बनाया गया जिसे हम कहते हैं हुक्स लॉ। ध्यान से सुनिए, हुक्स लॉ में यह बताया जाता है कि जो स्ट्रेस, जो हमने पढ़ा अभी दो मिनट पहले, स्ट्रेस और स्ट्रेन, ये जो हमने पढ़ा अभी, दोनों टॉपिक हम पढ़ के अभी आए हैं, स्ट्रेस और स्ट्रेन। ये बताया हुक ने कि स्ट्रेस और स्ट्रेन हमेशा एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। I mean to से कि अगर इनके बीच ग्राफ बनाया जाएगा बेटा, मान लो हम ये स्ट्रेस बना रहे हैं, ये स्ट्रेस है, ये स्ट्रेन है, तो इनके बीच जो ग्राफ होगा वो हमेशा स्ट्रेट लाइन में जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। ये बताया, लेकिन किसके लिए है ये? फॉर ये परफेक्टली इलास्टिक बॉडी। ये फॉलो होता है सिर्फ किसके लिए? इलास्टिक बॉडी, सिर्फ इलास्टिक बॉडी। क्या कहा उन्होंने साइंटिस्ट ने, हुक्स ने, कि परफेक्टली इलास्टिक बॉडी जो होती है, जो प्योर इलास्टिक बॉडी होती है, जिसके पास इलास्टिसिटी कूट कूट के भरी होती है, उसमें स्ट्रेस और strain both are directly proportional. जिस अमाउंट में स्ट्रेस होगा, फोर्स अपॉन एरिया, जिस, जिस अमाउंट में आप फोर्स लगाओगे पर यूनिट एरिया पे, उसी अमाउंट में चेंज इन शेप आएगा। अब साइंटिस्ट ने कहा, और आप अच्छे से जानते हो कि जब जब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटता है तो बीच में एक कांस्टेंट, तो एक कांस्टेंट की एंट्री हो गई अचानक, स्ट्रेस, इस कांस्टेंट को हमने के कहा, के इंटू स्ट्रेन।
के को अलग कर दें तो ये आ जाएगा स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, और के को कहते हैं, एक नया टॉपिक आ गया है, बस ये लास्ट है, ध्यान से पढ़ लो, पांच दस मिनट की वीडियो और है, modulus of elasticity. This is very important topic. एक न्यू टॉपिक की एंट्री हो गई के। हुक ने क्या बताया, स्ट्रेस और स्ट्रेन एक दूसरे के डायरेक्टली होते हैं। जब उस रिलेशन में एक कांस्टेंट टपक गया अचानक, उस टॉपिक टपक के वो एक टॉपिक बन गया, टॉपिक का नाम आ गया के, कांस्टेंट को कहते हैं Modulus of Elasticity. ये किसका रेशियो हो गया, स्ट्रेस एंड स्ट्रेन का। अब लोग बोलते हैं अच्छी बात है सर आपने बताया, अब जब इतना बता दिया तो जरा आप के की यूनिट भी बता दो। तो के की जो यूनिट होगी, यूनिट ऑफ Modulus ऑफ, इसके यूनिट स्ट्रेस वाली ही होगी, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होगी या पास्कल होगी। इसलिए, इसलिए क्योंकि ये है के क्या है, अब एक नया टॉपिक आया, पहले आपने स्ट्रेस पढ़ा, इसके दो टाइप पढ़े, फिर आपने स्ट्रेन पढ़ा, इसके चार टाइप पढ़े, अब एक नया टॉपिक आया कि स्ट्रेस और स्ट्रेन दोनों जो टॉपिक पढ़ाए मैंने, उसका जो रेशियो होता है उसे हम Modulus of Elasticity का। एक नया टॉपिक आ गया मॉडुलस। पहले स्ट्रेस पढ़ा, फिर स्ट्रेन पढ़ा, अब इन दोनों का जो रेशियो है एक नए टॉपिक को जन्म दे दिया इसने, इसे कहते हैं Modulus of Elasticity. अब बोलोगे Modulus of Elasticity की यूनिट, स्ट्रेन की तो यूनिट होती नहीं है, तो जो स्ट्रेस की यूनिट होगी वही इसकी भी यूनिट होगी, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या पास्कल। अब बोलोगे सर आपने स्ट्रेस के दो टाइप पढ़ाए, आपने स्ट्रेन के चार टाइप पढ़ाए, तो इसके भी टाइप बनेंगे। क्यों टाइप बनेंगे, सोचो क्यों टाइप बनेंगे, क्योंकि यह है क्या, स्ट्रेस और स्ट्रेन का रेशियो। तो जब स्ट्रेस के टाइप होते हैं, स्ट्रेन के टाइप होते हैं, तो इसके भी टाइप होंगे। तो इसमें तीन टाइप होते हैं इसके। इसमें पहला टाइप है, टॉपिक का नाम मॉडुलस है, तो पहला टाइप पड़ा यंग्स मॉडुलस, इसे हम वाई से इंडिकेट करते हैं। यंग्स मॉडुलस होता है, देखो टॉपिक जब मॉडल, सोचने वाली बात है, जब टॉपिक स्ट्रेस है तो फोर्स अपॉन एरिया होगा, जब टॉपिक स्ट्रेन है तो change in shape by actual shape होगा, और जब टॉपिक मॉडुलस है तो उसमें स्ट्रेस और स्ट्रेन का रेशियो होगा। अब क्या कहा गया कि अगर स्ट्रेस में नॉर्मल स्ट्रेस लिया जाए, अगर स्ट्रेस में नॉर्मल स्ट्रेस लिया जाए और स्ट्रेन में लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन लिया जाए, तब ये कहलाएगा यंग्स Modulus. हम लोग बना देते हैं फोर्स अपॉन एरिया और ये delta L by L longitudinal, this is called Young's modulus. Stress के कितने टाइप थे बेटा? स्ट्रेन के चार, स्ट्रेस के दो। तो जब स्ट्रेस स्ट्रेन का रेशियो है ये topic, modulus is what? Stress और स्ट्रेन का रेशियो। तो जब स्ट्रेस के टाइप होंगे, स्ट्रेन का टाइप होगा, तो Modulus of Elasticity के भी टाइप होंगे। उसमें पहला टाइप है यंग्स Modulus. यंग्स Modulus में स्ट्रेस लिया जाता है नॉर्मल और स्ट्रेन लिया जाता है लॉन्गिट्यूडनल। ये हो गया यंग्स Modulus. इसके तीन टाइप हैं। दूसरा टाइप मैं पढ़ा रहा हूं, इसे कहते हैं bulk modulus. This is called bulk modulus. Bulk modulus इसे हम बी से इंडिकेट करते हैं। फिर वही बात है तो टॉपिक सब Modulus होगा तो स्ट्रेस और स्ट्रेन का रेशियो। तो यहां क्या बताया गया, इसमें भी स्ट्रेस नॉर्मल ही लिया जाता है, स्ट्रेस वही नॉर्मल ही होता है, बट स्ट्रेन जो होता है वो वॉल्यूम स्ट्रेन होता है, क्योंकि स्ट्रेन में यहां लॉन्गिट्यूडनल था, यहां वॉल्यूम स्ट्रेन बन जाता है। स्ट्रेन में वॉल्यूम वाला पार्ट लेना है, तो क्या हो गया स्ट्रेस में फोर्स अपॉन एरिया, और वॉल्यूम स्ट्रेन में क्या हो गया delta V by V, change in volume by volume. तो अगर स्ट्रेस में नॉर्मल लिया, स्ट्रेन में लॉन्गिट्यूडनल लिया तो यंग्स Modulus. स्ट्रेस में नॉर्मल लिया, स्ट्रेन में वॉल्यूम वाला स्ट्रेन लिया तो बल्क Modulus. दो Modulus के बाद third modulus and last modulus, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं थोड़ा सा डिस्कस कर दूं। थर्ड वाला भी बहुत ध्यान से देखना, is very important. Third modulus को, थर्ड Modulus क्या होता है अब आप सुनिएगा। तीसरा मैं यहां पढ़ा रहा हूं, जगह उधर है नहीं, पहला पढ़ा दिया, दूसरा पढ़ा दिया, तीसरा पढ़ाने जा रहा हूं। इसे कहते हैं shearing modulus. This is called shearing modulus. तो ये टॉपिक ही Modulus है। This is called shearing modulus. इसे हम ईटा से इंडिकेट करते हैं। यंग्स Modulus को वाई से, बल्क Modulus को बी से, शेयरिंग Modulus को ईटा से। एन को यूं खींच दो तो वो ईटा बन जाता है। तो ये भी Modulus, तो ये भी स्ट्रेस बाय स्ट्रेन होगा। बट यहां जो स्ट्रेस लिया जाता है, जैसे उन दोनों में स्ट्रेस नॉर्मल चल रहा था, यंग्स Modulus में भी और बल्क में भी। यंग्स में स्ट्रेन लॉन्गिट्यूडनल चल रहा था, बल्क में स्ट्रेन वॉल्यूम चल रहा था। यहां स्ट्रेस जो होगा वो शेयरिंग होगा, टेंजेंशियल वाला होगा। यहां स्ट्रेस शेयरिंग स्ट्रेस होगा। शेयरिंग जानते हो ना, टेंजेंशियल। और स्ट्रेन भी शेयरिंग होगा, वही एंगल वाला, इंजीनियर वाला। जब आए ना शेयरिंग स्ट्रेन तो बोलना अच्छा इंजीनियर वाला, हाँ इंजीनियर वाला स्ट्रेन, सिविल इंजीनियर वाला स्ट्रेन। तो यहां क्या हो जाएगा बेटा, stress tangential force upon area और शेयरिंग स्ट्रेन वही एंगल वाला।
तो अब अगर एक बार गौर किया जाए सारी बातों पे, तो क्या मैंने पढ़ाया? स्ट्रेस के दो टाइप, स्ट्रेन के चार टाइप, और स्ट्रेस और स्ट्रेन एक नया टॉपिक बनाता है Modulus of Elasticity, इसके तीन type, Young's modulus, bulk modulus and shearing modulus. है तीनों Modulus, टॉपिक तो है Modulus. Modulus का मतलब स्ट्रेस स्ट्रेन, यंग्स में stress normal, strain longitudinal, bulk modulus stress यहां भी नॉर्मल का पार्ट लेना है, strain but volume delta V by V. Shearing modulus है तो स्ट्रेस बाय स्ट्रेन, यहां स्ट्रेस शेयरिंग कौन सा फोर्स अपॉन एरिया टेंजेंट वाला, शेयरिंग वही टेंजेंशियल, और स्ट्रेन एंगल वाला, वो इंजीनियर वाला, ऐसे लोग याद रखते हैं इंजीनियर वाला, इंजीनियर वाला, डॉक्टर वाला, ये वाला, वो वाला, याद रखते हैं, ठीक है। तो शेयरिंग स्ट्रेन वो एंगल वाला जिससे एंगल से वो शिफ्ट हो जाता है, वो स्ट्रेन चलता है। तो आज मैंने स्ट्रेस, स्ट्रेन, Modulus तीन टॉपिक पढ़ाया, मुझे पूरी उम्मीद है समझ में आया होगा। इंजीनियर भी बने थे आप दो चार मिनट के लिए, अगली क्लास में हम आपको डॉक्टर बनाएंगे, ठीक है। अगली क्लास में हम आपको एक नया टॉपिक पढ़ाएंगे, इसी से रिलेटेड टॉपिक पढ़ाएंगे बेटा। ध्यान से सुनना, अच्छे से समझना और आगे भी वीडियो को शेयर करते रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you very much.